अलावा नतीजों के लिहाज से infosys भी आज फोकस में रहेगा और ना ही सिर्फ infosys, पूरे IT space पे नजर रहेगी, क्योंकि टीसीएस के अच्छे नतीजों के बाद भी स्टॉक ने परफॉर्म नहीं किया, पर infosys के नतीजे भी खास नहीं आए हैं। कैसे रहे हैं इंटरनल्स और साथ ही ब्रोकरेजेस क्या कह रहे हैं और खास तौर से गाइडेंस को लेकर क्या कुछ कमेंट्री आई है, ये पूरी डिटेल्स लेकर अनीशा हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। अनीशा, बताइए।
जी हाँ, infosys के नतीजों की बात करें तो काफ़ी वीक नंबर आए हैं infosys के। टॉप लाइन में 2.2% का कॉन्स्टेंट करेंसी डिक्लाइन आ रहा है versus our expectation of just a 0.4% decline. So बहुत बड़ा मिस है टॉप लाइन में। इसका इम्पैक्ट मार्जिन पे भी आ रहा है क्योंकि मार्जिन 20.1% आया है जबकि हम 20.7% मान के चल रहे थे। प्रॉफिटेबिलिटी ऑप्टिकली हायर लग रहा है हमारी एक्सपेक्टेशन से, बट याद रखिए वहाँ पे अदर इनकम का बहुत बड़ा एलिमेंट है। अदर इनकम में बड़ा जंप आया है year on year और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, इसीलिए प्रॉफिटेबिलिटी बेहतर दिख रही है। क्योंकि अगर अदर इंटरनल्स की बात करें, चाहे डॉलर रेवेन्यू, रुपी रेवेन्यू, ये सब वीकर है एक्सपेक्टेशन से। बात यहीं ख़त्म नहीं होती है, जो FY25 का गाइडेंस है वो भी काफ़ी वीक है। स्ट्रीट मान के चल रहा है 3 से 6% तक का FY25 growth guidance आएगा या एटलीस्ट 2 to 5% आएगा। एक्चुअल ग्रोथ गाइडेंस FY25 का उन्होंने 1 to 3% दिया है, जो कि अपर एंड ऑफ रेंज से काफ़ी बड़ा मिस है। तो काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट रहेगा infosys के नंबर को चलते हुए। मार्जिन गाइडेंस की भी बात करें तो इतना कुछ एंथ्यूजिंग मार्जिन गाइडेंस नहीं है, वो 20 से 22% बात कर रहे हैं उनका, जो लास्ट ईयर भी उनका लार्जली बैंड था, तो काफ़ी डिफरेंट नहीं हुआ है वहाँ से। The only silver lining in the number is the fact that deal pipeline काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है। तो डील विन आया है $4.5 बिलियन का, जो कि एक ओनली सिल्वर लाइनिंग है। बट अगर ADR का रिएक्शन देखें वो ऑलरेडी नेगेटिव है and given the fact that Q4 earnings weak रहे हैं, उसके चलते एम्प्लॉय हेडकाउंट भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डिक्लाइन हुआ है, नॉर्थ अमेरिका में वीकनेस रही है, इसके चलते थोड़ा वीकनेस एक्सपेक्ट करेंगे infosys से।
Thank you Anisha इस पूरे अपडेट के लिए। तो infosys की तरफ से कमजोर नतीजे, FY25 के लिए भी गाइडेंस कमजोर है जिस पर की स्ट्रीट की नजर थी। तो ये तो बात हुई infosys की, लेकिन infosys और दूसरे नतीजों पर ब्रोकरेज रिपोर्ट्स कैसी आई हैं ये एक बार देख लेते हैं। हमारे साथ आशीषा जुड़ चुकी हैं पूरा अपडेट लेकर। आशीषा, गुड मॉर्निंग, बताइए।
जी हाँ, सबसे पहले यूबीएस की बात करते हैं। infosys पर उन्होंने टारगेट प्राइस घटाया है, जो 1800 रुपये प्रति शेयर था वो अब घटाकर 1700 रुपये प्रति शेयर कर दिया है। उनका मानना है कि नतीजे काफ़ी कमज़ोर थे, डील पाइपलाइन थी स्ट्रॉन्ग, लेकिन उनका मानना है कि मैनेजमेंट ने गाइडेंस जो दी है वो काफ़ी कंजर्वेटिव साइड पे है। स्टॉक में ऑलरेडी अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिला है और इसीलिए अभी ज़्यादा डाउन साइड नहीं देखने को मिलेगा इस स्टॉक पर। 1700 रुपये का रिवाइज टारगेट यूबीएस से infosys पर आया है। इसके अलावा इन्वेस्टेक के भी रिपोर्ट आई है infosys पर, जहां उन्होंने टारगेट प्राइस जो पहले 1640 रुपये प्रति शेयर था वो घटाकर 1540 रुपये प्रति शेयर कर दिया है। उनका मानना है कि डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग एनवायरनमेंट काफ़ी कमज़ोर है, जिसके चलते गाइडेंस कंजर्वेटिव है, लेकिन जब भी डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग एनवायरनमेंट रिवाइव होगी infosys सबसे बड़ा बेनिफिशियरी होगा।
इस ट्रेंड चेंज का। अभी के लिए उन्होंने होल्ड की रेटिंग बरकरार रखी है और 1540 रुपये प्रति शेयर का लक्ष्य दिया है। इसके अलावा जेपी मॉर्गन की भी रिपोर्ट आई है जहां उन्होंने Target Price 1700 रुपये प्रति शेयर कर दिया है। उनका मानना है कि ऑल इन ऑल नतीजे काफ़ी कमज़ोर थे। रेवेन्यू गाइडेंस जो कंपनी ने FY25 के लिए दी है 1 से 3% रेवेन्यू ग्रोथ, वो काफ़ी रियलिस्टिक नज़र आ रहा है। अनसर्टन एनवायरनमेंट है जिसके चलते आउटलुक काफ़ी कंजर्वेटिव है, लेकिन रियलिस्टिक फिगर है। उन्होंने अपने अर्निंग्स एस्टिमेट्स भी घटाए हैं 4 से 5% पर, लेकिन ऑल इन ऑल सभी ब्रोकरेजेस का मानना है कि नतीजे काफ़ी कमज़ोर थे infosys पर और अक्रॉस the board सभी ब्रोकरेजेस से टारगेट प्राइस कट्स भी आते हुए नजर आए हैं।
ठीक है, तो ये तो बात रही ब्रोकरेजेस का, कहाँ पे आज रखेंगे नज़र, ये कुछ हम एनालिसिस करते हैं हमारे एक्सपर्ट्स के साथ। और अब हमारे साथ अविनाश जी भी जुड़ चुके हैं, उनका स्वागत करेंगे। अविनाश, बहुत बहुत स्वागत है आपका ET Now Swadesh पे। Good morning. सबसे पहले तो IT पे आप नजरिया दीजिए, क्योंकि आज infosys की गाइडेंस थोड़ा सा निराश ज़रूर करती हुई नजर आएगी, पर जैसा कि हम देख रहे हैं अविनाश, TCS अच्छे नतीजों के बाद भी स्टॉक ने रिएक्ट नहीं किया, infosys नतीजे ही नहीं सपोर्ट कर रहे हैं। ऐसे में क्या IT में और भी इस क्वार्टर पेन रह सकता है, बिकवाली हावी हो सकती है?
Good morning Srishti. I think देखिए नंबर्स जो आए हैं <clears throat> वो मोर और लेस इन लाइन थे, लेकिन जो ग्रोथ कमेंट्री आई है मेरे ख्याल से जो मार्जिन गाइडेंस है प्लस जो डॉलर गाइडेंस है वो मेरे ख्याल से इतना एक्साइटिंग नहीं है जिससे कि हम कहें कि मार्केट में इसमें कोई बड़ी री रेटिंग आने की पॉसिबिलिटी रहेगी। तो मेरे ख्याल से देखिए कल तो मैं देख रहा था कि शाम को ADR करीबन infosys का 5-6% डाउन था, तो हो सकता है कि मार्केट्स इनिशियली स्टॉक को थोड़ा नीचे गिरा दे और जो भी ग्रोथ पोटेंशियल जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो मेरे ख्याल से सेकंड हाफ ऑफ FY 24-25 आएगा। पहला हाफ काफी चैलेंजिंग रहेगा, तो मेरे ख्याल से जिनके पास है वो होल्ड करे, बट फ्रेश खरीदने के लिए कोई बड़ा ट्रिगर नहीं है जिससे कि स्टॉक में कोई बड़ी upside at least near term में आए। तो I think at best it will be a market performer, but definitely results have been slightly below expectations on the growth commentary, because growth commentary अभी भी म्यूटेड ही लग रही है, ग्रोथ को लेके अभी भी मैनेजमेंट कॉशियस लग रहा है और यही बात शायद मार्केट को अच्छी नहीं लगेगी और शायद सुबह स्टॉक थोड़ा वीक ही खुलेगा।
वीक शुरुआत की तैयारी कर रहा है, पर चलिए।